Hello friends, most welcome to my YouTube channel run all electronics. आज का वीडियो हमारे पास एक पैनासोनिक हमारे पास एक पैनासोनिक का एलईडी टीवी, पैनासोनिक बत्तीस inch LED TV, Panasonic 32 inch में 32 इंच, इसमें ये मॉडल नंबर देख लो। ये पैनासोनिक 32 बत्तीस इंच का टीवी रिपेयरिंग के लिए आया। मॉडल नंबर टी एच थर्टी टू ए तीन सौ। इस पैनासोनिक 32 इंच टीवी में स्टैंड बाई एलईडी, ये स्टैंड बाई एलईडी शो नहीं रही हो रही है, स्टैंड बाई एलईडी नहीं शो रही हो रही है। जैसे इसको चालू करते हैं, स्विच को ऑन करते हैं, देखो स्टैंड बाई एलईडी इसकी नहीं जल रही है। चलो हम इसको रिपेयर करते हैं। समय की बचत को देखते हुए हमने एलईडी टीवी को खोल लिया है। इसमें एक कॉम्बो बोर्ड लगी हुई है जिसमें सप्लाई, मदरबोर्ड और इन्वर्टर सर्किट सभी एक ही पीसीबी में दिए हुए हैं। ये देखो कॉम्बो बोर्ड, ये 300 डी एक्स कॉम्बो बोर्ड इसमें ये लगी हुई है। यह Panasonic 32 full HD TV है। सबसे पहले एसी वायर, फ्यूज तथा एसी मेन लीड तथा सप्लाई को चेक करेंगे तथा इस कैपेसिटर पर वोल्टेज चेक करेंगे। हमारे इस केस में यहाँ वोल्टेज एकदम सही आ रहे हैं। इसके बाद इसके सेकेंडरी में वोल्टेज 12 वोल्ट और 5 वोल्ट सप्लाई हम चेक करेंगे। किसी में सिर्फ 12 वोल्ट ही होते हैं या 12 वोल्ट से 24 वोल्ट भी हो सकते हैं। जो इनपुट सप्लाई है वो हम यहाँ चेक करेंगे। अलग-अलग टीवी में अलग-अलग सप्लाइयाँ हो सकती है। हमारे इस केस में हम कौन सी सप्लाई है हम ये आउटपुट में आ रही है हम ये चेक करेंगे।
सबसे पहले मीटर को 20 वोल्ट डीसी सप्लाई में सेट करेंगे और टीवी को ऑन करेंगे। मेन सप्लाई ऑन करने के बाद हम 12 वोल्ट सप्लाई चेक करेंगे। ये देखो, ये हमारे 12 वोल्ट सप्लाई आ रही है। 12 वोल्ट सप्लाई ओके है। इसके बाद किसी भी पॉइंट पर यहाँ हम 5 वोल्ट सप्लाई चेक करेंगे। यहाँ देखो, ये 5 वोल्ट सप्लाई, ये 5 वोल्ट सप्लाई ओके है। इसके बाद 1.2 सप्लाई चेक करेंगे, जो 1.2 इस कॉइल पर 1.2 सप्लाई हमें मिल रही है। देखो मल्टीमीटर में 1.2, 5 वोल्ट, 12 वोल्ट और 1.2 सप्लाई मिल रही है, इसलिए हमारी ये पावर सप्लाई 100% ओके है। हेलो साथियों, कोई भी एलईडी टीवी क्यों न हो, चाहे किसी भी कंपनी की क्यों न हो, प्राय उसमें ये 98% इसमें ये तीन सप्लाई बहुत ज़रूरी है। इसमें 12 वोल्ट, 5 वोल्ट और 1.2 या 1.8 वोल्ट, ये सप्लाई बहुत ज़रूरी है। 12 वोल्ट, 5 वोल्ट और 1.2 वोल्ट, ये सप्लाई किसी भी कंपनी की टीवी हो, सबसे पहले रिपेयर आए तो उसमें हमें यही टेस्ट करना है। इस इस केस में यही सभी सभी सप्लाई ओके है। हम आगे बढ़ते हैं। इसके बाद स्टैंड बाई को हम जब रिलीज करते हैं तो हमें ये इधर एक रेगुलेटर लगा है, इसमें भी सप्लाई नहीं मिल रही है। तथा ये मेमोरी आईसी, मेमोरी रे आईसी है जो रैम को कंट्रोल करती है तथा पावर सप्लाई, इसमें भी हमें सप्लाई नहीं मिल रही है। और ये रेगुलेटर आईसी, इसमें भी सप्लाई नहीं मिल रही है। इसके बाद हम यह जा यह टेस्ट करेंगे रैम सप्लाई तथा स्टैंड बाई सप्लाई को रिलीज करने के लिए एक मॉसफेट लगा होता है जो स्विचिंग का काम करता है। ये देखो, ये मॉसफेट लगा है, ये मॉसफेट लगा है, ये सोर्स और ड्रेन से सप्लाई को शॉर्ट करता है तो ये टीवी ऑन होती है। ये तीस एम वोल्ट पाँच एम्पियर का स्विचिंग मॉसफेट है, पी चैनल। इसको हम कोल्ड सप्लाई में चेक करेंगे टीवी को ऑफ करके। मल्टीकोमीटर को बर्जर रेंज में लगाएंगे और उसको गेट के साथ, गेट सोर्स और ड्रेन को आपस में चेक करेंगे। देखो ये शॉर्ट बता रहा है, ये आपस में शॉर्ट बता रहा है। यदि ख़राब होगा शॉर्ट, इसलिए यदि ख़राब होगा तो ये इसमें लाइट भी आएगी लेकिन स्टैंड बाई रिलीज नहीं होगी। हमारे केस में ये पूरी तरह से शॉर्ट है तो हमारे पास ये एलईडी लाइट नहीं जल रही है। इसमें ये मॉसफेट जिसका नंबर ए अठारह ई है, इसको हम गन की सहायता से बाहर निकालेंगे, गन की सहायता से।
इसको हम बाहर निकालेंगे, गर्म हो गया है। मैं एक हाथ से मोबाइल पकड़ के वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए थोड़ी दिक्कत हो रही है आपको, आप समझ लेना। मैंने ये गन से इस मॉसफेट को बाहर निकाला है, जिसका नंबर है ए एटीन ई, ए एटीन ई जिसका नंबर है। इसको मैंने अंगुली पे ये मॉसफेट निकाल के रख लिया है, जिसका नंबर है ए एटीन ई। ये पी चैनल मॉसफेट है जो सप्लाई स्विचिंग का काम करता है तथा इसकी सप्लाई रैम को जाती है तथा रैम ऑन हो जाती है और टीवी ओके हो जाती है। ये देखो, ये मिलना मुश्किल है, किस प्रकार लगाएं, कहाँ से ले, आगे हम बताएंगे। आपने हजारों वीडियो यूट्यूब पर देखे हैं, वो कहते हैं कि मॉसफेट वगैरह ये ट्रांजिस्टर चेक कर दो, कौन सा नंबर है, कहाँ से मिलेगा तथा हम कहाँ से ख़रीदें, कौन सा नंबर लगे, इस एसएमडी कोड क्या है, ये कोई नहीं बताता। केवल हमारे हम ये बता रहे हैं ए एटीन ई नंबर का ये पी चैनल मॉसफेट आपको यदि नेट पर मिलेगा भी तो डॉलर के हिसाब से मिलेगा, जो यहाँ इंडिया में मंगाना भी मुश्किल है। तो आप लोकल मार्केट से इसे किस प्रकार ख़रीद सकते हैं या नेट से आप किस प्रकार इसको सर्च करेंगे कि आप इसको मंगा सकते हैं। इसके अलावा इसकी इक्विवेलेंट क्या है, ये सब आपको आगे वीडियो में हम बताएंगे। साथियों, किसी भी मॉसफेट या ट्रांजिस्टर को आप एसएमडी ट्रांजिस्टर, खासकर एसएमडी ट्रांजिस्टर या मॉसफेट हो, उसके नंबर डिटेल हर समय चेंज होते रहते हैं तथा हज़ारों की संख्या में है। वो नेट पर सेम नंबर के मिलने मुश्किल है। इस प्रकार उसकी डाटा हम देख सकते हैं। जब हम एटीन ए अठारह ई नंबर की ये डाटा देखते हैं तो ये पाँच ampere तीस volt P channel MOSFET है। इतना छोटा हुआ मॉसफेट भी ये पाँच एम्पियर की करंट को लोड कर सकता है। हमें केवल वोल्ट और एम्पियर को ध्यान में रखते हुए ही इसे लगाना है। यह मैंने ए अठारह ई मॉसफेट की डेटा नेट से निकाल ली है। ए अठारह ई एस एम डी मॉसफेट की डेटा जो तीस वोल्ट पाँच एम्पियर है।
किसी भी मॉसफेट को नंबर के हिसाब से नहीं नेट पर सर्च करना है, इसे इस प्रकार सर्च करना है जैसे ऊपर बताया गया है, पाँच एम्पियर तीस volt P channel S M D MOSFET. जब आप सर्च करेंगे तो आ, आपको मॉसफेट दिखाई दे जाएगा, चाहे किसी भी कंपनी का हो चाहे कोई भी हो, इसी डाटा के हिसाब से ही मॉसफेट लगाना है, चाहे पी चैनल हो चाहे एन चैनल हो। थोड़े बहुत वोल्टेज नंबर एम्पियर कम ज़्यादा हो सकते हैं, जैसे पाँच एम्पियर के चार पॉइंट टू, चार पॉइंट पाँच एम्पियर या तीस वोल्ट की जगह अट्ठाईस वोल्ट या सत्ताईस वोल्ट या पैंतीस वोल्ट भी, भी चल सकते हैं। या आप स्केप में पड़े हुए पुराने किसी एलईडी टीवी के मदरबोर्ड से आप इसको मॉसफेट को निकाल सकते हैं। सबसे सरल तरीका आपको बताता हूँ कि किसी भी एलईडी टीवी पैनल में जो पैनल सप्लाई होती है, यहाँ से पैनल सप्लाई सॉकेट है, ये देखो पैनल सप्लाई सॉकेट है इसका, इसके साथ जो मॉसफेट लगा होता है, आप इसको मल्टीमीटर से ड्रो ड्रेन ड्रेन में शॉर्ट कंटिन्यूटी चेक करके देख सकते हैं कि कौन सा मॉसफेट इसके साथ पैनल सप्लाई वोल्टेज जो चालू बंद करता है, उसका मॉसफेट भी आप निकाल सकते हैं कि पैनल सप्लाई भी बहुत हाई होती है तो मॉसफेट भी अच्छा खासा लोड ले सकता है, एम्पियर का होता है, उसे भी आप निकाल के आप लगा सकते हैं। मैंने इसी मदरबोर्ड से इसी मदरबोर्ड से एक मॉसफेट यहाँ से निकाला है जो पैनल सप्लाई वोल्टेज के लिए पाँच वोल्ट की सप्लाई ले जाता था। ये पी चैनल का मॉसफेट यहाँ लगा हुआ था, मैंने लगा दिया है। ये पी चैनल एसएमडी का एक बहुत ही माइक्रो कंपोनेंट लगा हुआ था, पी चैनल मॉसफेट, उसको हमने यहाँ से डीसोल्डरिंग कर लिया है। और ये P channel MOSFET panel supply को जब स्विचिंग होती है, ये माइक्रो प्रोसेसर से इसको गेट में जाता है तो ड्रोन में पाँच वोल्ट, इसकी सोर्स में पाँच वोल्ट लगता है तथा ड्रेन में पाँच वोल्ट सप्लाई ओके कर देता है। जब गेट के में सिग्नल माइक्रो प्रोसेसर से मिलता है तो ये पैनल सप्लाई ऑन करता है। यही एक यहाँ पे माइक वो मॉसफेट लगा हुआ था पी चैनल का, हमने निकाल लिया है। और।
पैनल सप्लाई में मॉसफेट किस प्रकार काम करता है मैंने ये चित्र में दिखाया है। ये देखो आप, ये मॉसफेट किसी भी मदरबोर्ड से, पुरानी स्केप में पड़ी हुई मदरबोर्ड से आप निकाल सकते हैं जो पैनल सप्लाई में काम करता है। ये देखो, इसके नंबर पर मत जाइए, आप इसको, ये पी चैनल का है, आप इसको यहाँ से उखाड़ के डायरेक्ट आप किसी भी दूसरी टीवी में पी चैनल वाले मॉसफेट की जगह आप लगा सकते हैं और टीवी आपका आराम से चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। या किसी पुरानी स्केप में पड़ी मदरबोर्ड में पी चैनल का कोई मॉसफेट देखें तो उसका नंबर से उसकी डाटा आप निकाल सकते हैं। जो पी चैनल चार एम्पियर, पाँच एम्पियर या सिक्स एम्पियर, तीस वोल्ट, चालीस, यदि उसकी डाटा में पाँच एम्पियर या चार एम्पियर, तीस वोल्ट या अट्ठाईस वोल्ट या पैंतीस वोल्ट आए तो आप पी चैनल वाले उस मॉसफेट को लगा सकते हैं। मैंने इस पुरानी मदरबोर्ड से यहाँ यहाँ से वो मॉसफेट निकाल लिया है लिया है। इसकी डिटेल मैंने आपको चित्र द्वारा बताई थी लिया है। और अपनी इस पैनासोनिक एलईडी की टीवी में ये मॉसफेट मैंने लगा दिया है। ये मैंने ये मॉसफेट लगा दिया है। अब इसको टीवी को ऑन करते हैं तथा उसको चेक करते हैं कि सिग्नल हमारा मिल रहा है कि या नहीं। टीवी को एक बार हम चालू करके देखते हैं। ये देखो, इसमें रेड लाइट आ गई है। ये देखो, रेड लाइट आ गई है इसमें। ये देखो, रेड लाइट आ गई है। स्टैंड बाई रिलीज करते हैं।
ये देखो स्टैंड बाई, ये देखो इसकी बैक लाइट भी ऑन हो गई है। ये देखो, अब हम टीवी को एक बार बंद करके फिर से चेक करेंगे। मैंने टीवी को बंद कर ली है, अब इसको चालू करके देखते हैं। इसको चालू करके देखते हैं। हमने टीवी को ऑन करके देखते हैं। ये देखो टीवी ऑन हो गई है। ये टीवी हमारी ऑन हो गई है। हेलो साथियों, कैसा लगा वीडियो? प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा कमेंट में ज़रूर अपनी राय देवें।